नमस्ते, Jaisalmer Darshan लाया है आपके लिए परीक्षा में पूछे जाने वाले जीव विज्ञान के 20 महत्वपूर्ण प्रश्न जो प्रत्येक परीक्षा में पूछे जाते हैं। लीजिए, पहला प्रश्न है आपके लिए क्वेश्चन नंबर वन, जीवाणु की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? ऑप्शन है A Ivanovsky, B Louis Pasteur, C Leeuwenhoek, D Edward Jenner. और हमारा जो सही उत्तर है वो है जीवाणु की खोज ल्यूवेनहॉक ने की थी, उत्तर सी। देखिए, बहुत बार जीवाणु और विषाणु में हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तो जीवाणु को इंग्लिश में बैक्टीरिया कहा जाता है। इसे इस तरह से याद रखें, जीबे, जी बे, अर्थात जीवाणु बैक्टीरिया। क्वेश्चन नंबर दो है हमारा आपके लिए, विषाणु की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? ऑप्शन ए है Ivanovsky, option B Louis Pasteur, option C Leeuwenhoek, option D Edward Jenner. दोस्तों, हमारा जो सही उत्तर है वो है ए इवानोव्स्की, रसिया के थे। और विषाणु को याद रखने का फॉर्मूला है वीवा, वी से विषाणु, वा से वायरस। तो जीवाणु और विषाणु का जो कंफ्यूजन है वो इस तरह से हम दूर कर सकते हैं, जीबे और वीवा। लीजिए, आपके लिए तीसरा प्रश्न है, पेनिसिलिन की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? हमारे ऑप्शन है option A Ivanovsky, option B Louis Pasteur, option C Alexander Fleming, option D Edward Jenner. तो उत्तर है हमारा option C Alexander Fleming. Alexander Fleming ने पेनिसिलिन की खोज की थी और यह प्रश्न हर बार परीक्षा में पूछा जाता है, बार बार पूछा जाता है। लीजिए, अब आपको लिए चलता हूं अपने अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर चार, रेबीज के टीके की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? हमारे ऑप्शन है Ivanovsky, B Louis Pasteur, C Alexander Fleming, D Edward Jenner.
और हमारा जो बिल्कुल सही उत्तर है वो है बी लुई पाश्चर। रेबीज का जो टीका है वो पागल कुत्ता जब किसी व्यक्ति को काट देता है तो उसके उपचार के लिए लगाया जाता है और इस रेबीज टीके की खोज लुई पाश्चर ने की थी। मित्रों, लीजिए लिए चलता हूं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव। चेचक के टीके की खोज किस वैज्ञानिक ने की थी? A Ivanovsky, B Louis Pasteur, C Alexander Fleming, D Edward Jenner. और इसका जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन डी एडवर्ड जेनर। इन्होंने चेचक की खोज, टीके की खोज कर कर चेचक जैसी महाबीमारी से इस मानव जाति को बचाया है। और मैं बार-बार इन चारों का ऑप्शन इसलिए देता हूं ताकि आपको याद हो जाए इनको। लीजिए, हमारा जो अगला प्रश्न है वो कक्षा क्वेश्चन नंबर छह है। नवजात मानव के शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती है? ऑप्शन ए 250 से 275, बी 270 से 285, सी 270 से 300, डी 300 से 350। तो इस प्रश्न का उत्तर है ऑप्शन सी 270 से 300। यदि ऑप्शन में 270 से 300 नहीं देके केवल एक संख्या दी होगी तो हमेशा 300। बाद में कुछ हड्डियां गल जाती है, कुछ आपस में मिल जाती है और इस प्रकार से मानव शरीर में कुछ हड्डियां रह जाती है। उसका प्रश्न हमने जस्ट अगला जो प्रश्न पूछा है वो ये है। देखिए क्वेश्चन नंबर सात, मानव के शरीर में कुल कितनी हड्डियां होती है? Option A 205, option B 206, option C 207, option D 208। तो इसका जो हमारा उत्तर है, अगर आप जानते हैं तो आप पता लगा ही चुके होंगे, नहीं तो हम बताते हैं आपको इसका सही उत्तर है 206। वयस्क मानव शरीर में 206 हड्डियां होती है, जबकि नवजात में 270 से लेके 300। इस प्रकार से लगभग चौरानवे जो हड्डियां हैं वो खत्म हो जाती है, गल जाती है, आपस में मिल जाती है। शेष 206 हड्डियां हमारे शरीर में रह जाती है। दोनों प्रश्न याद रखना बहुत जरूरी है। लीजिए प्रश्न संख्या आठ, मानव के शरीर में कुल कितनी मांसपेशियां होती है? ऑप्शन ए 638, ऑप्शन बी 637, ऑप्शन सी छह सौ उनचालीस, ऑप्शन डी 636।
तो हमारे जो शरीर में जो कुल मांसपेशियां होती है उसका सही उत्तर है ऑप्शन सी छह सौ उनचालीस, six hundred thirty nine muscles. मांसपेशियों को इंग्लिश में मसल्स भी कहते हैं। तो हमारे शरीर में कुल मिला के छह सौ उनचालीस मांसपेशियां होती हैं। और यह है अगला प्रश्न जो हर बार पूछा जाता है कि मानव शरीर में पसलियों की संख्या होती है। ए बारह, बी चौबीस, सी छब्बीस, डी अड़तीस। प्रश्न को ध्यान से देखिए, मानव शरीर में पसलियों की संख्या पूछी है आपसे। यहां पे भी दो प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। पहला प्रश्न केवल पसलियों की संख्या से संबंधित होता है और उसका जो सही उत्तर है वो है चौबीस। मानव के शरीर में पसलियों की कुल संख्या चौबीस होती है। एक प्रश्न तो केवल पसलियों की संख्या का होता है, तब तो हमारा उत्तर आएगा चौबीस। और एक प्रश्न जो हमारा अगला है, जो अगला प्रश्न है वो देखिए इस तरह से है कि मानव के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? ऑप्शन ए बारह, ऑप्शन बी चौबीस, ऑप्शन सी छब्बीस और ऑप्शन डी अड़तीस। देखिए एक बार पुनः आप प्रश्न दोहरा रहा हूं आपके लिए कि मानव के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं, या हमसे जोड़े पूछे गए हैं, तो ऑप्शन हमारा उत्तर आएगा बारह। मानव शरीर में बारह जोड़े होते हैं। एक जोड़े का अर्थ होता है दो, इसलिए चूंकि बारह जोड़े होते हैं इस, उनकी गुणा दो से कर लेते हैं, इसलिए कुल पसलियों की संख्या पूछेंगे तब तो चौबीस, और जब हमें जोड़े पूछेंगे तब हमें उत्तर आएगा बारह। और ये हर बार कंफ्यूज करने के लिए आपसे प्रश्न पूछा जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मानव में कितने प्रकार के स्थायी दांत होते हैं? ऑप्शन ए तीन, ऑप्शन बी पांच, ऑप्शन सी सात, ऑप्शन डी चार। वैसे मानव में दो प्रकार के दांत होते हैं, अस्थायी और स्थायी। हमारा सही उत्तर है कुल चार प्रकार के स्थायी दांत होते हैं। और ये जो चार प्रकार के स्थायी दांत होते हैं इनका अलग-अलग कार्य होता है और उनके अनुसार इनको नाम दिया गया है छेदक या कृतंक जो काटने का काम करते हैं, भेदक या रदनक जो फाड़ने का काम करते हैं, अग्र चर्वणक और चर्वणक जो भोजन को चबाने का कार्य करते हैं। इस प्रकार से हमारा अगला प्रश्न है, मानव में कुल कितने अस्थायी दांत होते हैं? ऑप्शन है हमारा ए बत्तीस, बी बीस, सी बाईस, डी चौवालीस।
दोस्तों, मैंने पहले भी आपको कहा, दांत दो प्रकार के होते हैं, स्थायी दांत और अस्थायी दांत। और मानव शरीर में 20 अस्थायी दांत होते हैं। अस्थायी दांत का अर्थ जो वो दांत जो दोबारा आते हैं। सामान्य शब्दों में हम इसे दूध वाले दांत भी कहते हैं। अस्थायी दांत हमेशा दोबारा आते हैं, स्थायी दांत यथावत रहते हैं। इस प्रकार मानव शरीर में दो प्रकार के दांत पाए जाते हैं। प्रश्न संख्या तेरह, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण क्या कहां होता है? आरबीसी इंग्लिश में कहते हैं इसे। ए प्लीहा जिसे हम तिल्ली भी कहते हैं, बी यकृत जिसे हम लीवर भी कहते हैं, सी वक्र जिसे हम किडनी भी कहते हैं, डी अस्थि मंजा। और हमारा जो सही उत्तर है वह उत्तर है डी अस्थि मंजा। लाल रक्त कणिकाओं या फिर मैं ये कहूं आरबीसी का निर्माण कहां होता है, तो आपका उत्तर होगा अस्थि मंजा में। अब इससे संबंधित भी अलग-अलग तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं, उसको ध्यान से देखिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौदह, लाल रक्त कणिकाओं का भ्रूण अवस्था में कहां निर्माण होता है? ऑप्शन ए प्लीहा जिसे हम तिल्ली कहते हैं, ऑप्शन बी यकृत जिसे हम लीवर कहते हैं, ऑप्शन सी वक्र जिसे हम किडनी भी कहते हैं, या ऑप्शन डी ए और बी दोनों में। पहले प्रश्न में केवल यह पूछा था कहां निर्माण होता है, अब हम ये पूछ रहे हैं भ्रूण अवस्था में कहां निर्माण होता है, तो इसका जो सही उत्तर है वो है ए और बी दोनों, अर्थात प्लीहा और यकृत, इन दोनों में भ्रूण अवस्था में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है। अब इससे संबंधित एक और प्रश्न आता है, लीजिए अगला प्रश्न उसी से संबंधित है। प्रश्न संख्या हमारी है जो है अगली वो है पंद्रह, आरबीसी अर्थात लाल रक्त कणिकाओं का कब्रिस्तान किसे कहते हैं? यह प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। ए प्लीहा जिसे हम तिल्ली भी कहते हैं, बी यकृत जिसे हम लीवर भी कहते हैं, सी वक्र जिसे हम किडनी भी कहते हैं, डी अस्थि मंजा। हमारा उत्तर है ए प्लीहा या तिल्ली। लाल रक्त कणिकाओं का कब्रिस्तान किसे कहते हैं? प्लीहा या तिल्ली को। इसी प्रश्न को एक दूसरे आधार अनुसार भी पूछा जाता है, वो है इस प्रकार से कि लाल रक्त कणिकाओं की मृत्यु कहां होती है। अब देखो कब्रिस्तान कहें या मृत्यु क्या होती है, दोनों का उत्तर एक ही है, वो है प्लीहा या तिल्ली। आरबीसी या लाल रक्त कणिकाओं की मृत्यु कहां होती है? प्लीहा में। अब अगला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, कर्ण अवस्थियों की संख्या होती है ए चार, बी छह, सी आठ और डी ऑप्शन है हमारा दस। कर्ण अस्थियां अर्थात कान की हड्डियां, हमारा उत्तर है बी सिक्स।
देखिए दोस्तों, हमारे दो कान होते हैं और प्रत्येक कान में तीन तीन अस्थियां होती है। एक कान में तीन, दूसरे कान में भी तीन। इस प्रकार से दोनों को मिला के कितनी हो गई? छह। इसलिए जब कर्ण अस्थियां पूछी जाए तो छह और एक कान में पूछी जाए तो तीन। अब वो तीन कौन सी होती है उससे संबंधित प्रश्न भी हमने आपको अगला दे दिया है। लीजिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, निम्न में से कौन सी कर्ण अस्थि नहीं है? A malleus, B stapes, C femur, D incus. कान की हड्डी या कान की अस्थि एक ही बात है और हमारा ऑप्शन है सी फीमर। इसका अर्थ है फीमर जो है जांघ की हड्डी है, जबकि मैलियस, स्टेपस, इनकस ये सारी कान की हड्डियां हैं। हर ये दो दो हड्डियां होती है, दो मिलियस, दो स्टेपस, दो इनकस। और मानव शरीर की सबसे छोटी जो हड्डी होती है वो है स्टेपस, और फीमर मानव शरीर की सबसे बड़ी अस्थि होती है। देखिए दो प्रश्न आपको और दे दिए हैं आपको, अगर छोटी पूछ ले तो स्टेपस और बड़ी पूछ ले तो फीमर। क्वेश्चन नंबर अठारह, मानव रक्त का सामान्य पीएच मान क्या होता है? Option A 7.1, option B 7.4, option C 7.9, option D 7.6। और हमारा उत्तर है बी 7.54। आंसर क्या है? 7.4। लेकिन कभी-कभी ये आंकड़े दो आंकड़ों के रूप में विभक्त होते हैं और हमें 7.4 नहीं दिया हो तब वास्तव में क्या रहेगा? 7.35 से 7.45 के मध्य। अगर कोई डीप में चला जाता है तो, तो ये नहीं तो सामान्यतः हमसे यही पूछा जाता है तो हम लिखेंगे 7.4 और मानव के शरीर का भी पीएच मान 7.4 होता है। क्वेश्चन नंबर 19, इंसुलिन में कौन सा धातु होता है? ए तांबा, बी लोहा, सी जस्ता या जिंक जिसे कह सकते हैं, डी इनमें से कोई नहीं। हाँ भाई, इंसुलिन में भी धातु होता है और वो धातु कौन सा होता है? सी जस्ता। कौन सा धातु रहेगा? सी जस्ता। और एक क्वेश्चन इससे संबंधित और आता है कि इंसुलिन की कमी से हमें कौन सा रोग होता है? तो इंसुलिन की कमी से हमें मधुमेह रोग होता है, जिसे इंग्लिश में हम डायबिटीज कहते हैं, कुछ लोग उसे सामान्य भाषा में शुगर भी कहते हैं। तो इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होगा? मधुमेह। और लीजिए आज का हमारा अंतिम प्रश्न।
मानव हृदय में चैम्बर या कक्षों की संख्या होती है। हिंदी में कक्ष, इंग्लिश में chamber. A two, B three, C four, D five. और हमारा जो उत्तर है वो है सी फोर। मानव के हृदय में चार चैम्बर होते हैं। मानव के हृदय को हम दो भागों में विभाजित करते हैं, दायां और बायां, और दोनों में दो दो चैम्बर होते हैं, इसलिए कुल मिलाकर चार चैम्बर होते हैं। उनके नाम है एट्रियम और वेंट्रिकल। दो दाहिने में, दो बाएं भाग में, इस प्रकार से कुल मिला के चार। दोस्तों, आपको हमारा ये सेक्शन कैसा लगा बताइएगा। हम अगली कड़ी में फिर आपके लिए 20 प्रश्न और लाएंगे जो हर बार सामान्य रूप से परीक्षा में रिपीट होते हैं, बार बार रिपीट होते हैं। तो जीव विज्ञान के इन प्रश्नों के हम पुनः आपके साथ अगले कड़ी में साझा करेंगे। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद है तो इसे लाइक कीजिए, लाइक जरूर कीजिए। लाइक आपका प्यार है जो हमें दर्शाता है कि आप हमसे कितना प्यार करते हैं। कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स दीजिए और यदि आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कीजिए और अगले वीडियो के इंतजार में तब तक के लिए मुझे दीजिए आज्ञा। जय हिंद, जय भारत।